अच्छी बाते सुनने से नहीं बदलता है, जीवन लक्षे तक पहुँचने के लिए चलना जरूरी है, चार बर्ष पहले जीवन मंत्र डेश्क गौतम बुद्ध रोज अपने शिश्यों को उपदेश देते थे बुद्ध की ज्यान की बाते सुनने काफी लोग आते थे एक व्यक्ति गौतम बुद्ध का प्रवचन सुनने रोज नियम से आता था और उनकी सारी बाते सुनता था बुद्ध अपने प्रवचनों में क्रोध, अहंकार, लोब, शत्रुता छोड़ने की बात कहते थे इने गौतम बुद्ध से कहा कि तथागत, मैं रोज नियम से आपके प्रवचन सुन रहा हूँ, लेकिन मुझे कोई लाभ नहीं मिल रहा है। आपकी सारी बाते सच है, लेकिन मेरे जीवन में इनसे कोई बदलाव नहीं आ रहा है। बुद्ध ने उस व्यक्ती से पूछा कि तुम कहा रहते हो। उसने जवाब दिया कि मैं श्रावस्ती में रहता हूँ। बुद्ध ने पूछा ये जगह यहां से कितनी दूर है। उस व्यक्ती ने जगह की दूरी बताई। इसके बाद बुद्ध ने फिर पूछा तुम वहां कैसे जाते हो। व्यक्ती ने बताया कि कभी घोडे पर, कभी बैलकाडी पर बैठ कर जाता हूँ। बुद्ध ने फिर पूछा कि तुम्हे वहां पहुँचने में कितना समय लगता है। व्यक्ती ने पहुचने का समय भी बता दिया। इसके बाद बुद्ध ने अंतिन प्रश्न पूछा कि क्या तुम यहां बैठे-बैठे ही श्रावस्ती पहुच सकते हो। इस प्रश्न के जवाब में व्यक्ती ने कहा कि गुरुजी ये कैसे संभव है। इसके लिए तो चलना पड़ेगा, तभी मैं वहां पहुच सकता हूँ। बुद्ध बोले कि हम चल कर ही हमारे लक्षे तक पहुच सकते हैं। ठीक इसी तरह जब तक हम अच्छी बातों का पालन नहीं करेंगे, उन पर चलेंगे नहीं, तब तक हम पर। प्रवचनों का कोई असर नहीं होगा। सिर्फ अच्छी बाते सुनने से हमारा जीवन नहीं बदलता है। हमें प्रवचन को समझना होगा और उन्हें अपने जीवन में अपनाना होगा। व्यक्ति को बुद्ध की बाते समझ आ गई और उस दिन के बाद। उसने भी बुद्ध के बताए मार्ग पर चलना शुरू कर दिया। बुद्ध के प्रवचनों से व्यक्ति की सोच बदल गई और उसका मन शान्त हो गया। इस चोटी सी कथा की सीख यह है कि अगर हम मन शान्त करना चाहते हैं तो हमें क्रोध लोग। मोह अहंकार को तुरंत छोड़ देना चाहिए। इन बुरायों की वजह से हमारा मन अशान्त रहता है, शान्ती नहीं मिलती है। तो दोस्तों उम्मीद है इस वीडियो से आपको काफी कुछ सीखने को मिला होगा और अगर कुछ सीखने को मिला। हो तो हमारे इस वीडियो को लाइक शेयर और ज्यानकी गंगा चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और साथ ही कमेंट में नमो गुद्धाय जरूर लिखिए धन्यवाद। हाँ